यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने कांग्रेस पर तंज कसा है और इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद प्रमोद तिवारी जी मौजूद है। सर, मायावती ने कांग्रेस पार्टी पर तंज कसते हुए कहा है कि जेवर एयरपोर्ट आप लोगों की सरकार थी, चूंकि केंद्र में इस वजह से नहीं बन पाई, नहीं तो मायावती की सरकार ने बना लिया होता अब तक UTTAR PRADESH में।
इसके अलावा कोई काम ही नहीं किया उन्होंने। जितने काम हुए जिसमें कांग्रेस ने भरपूर विकास और तरक्की के मामले में विकास और निर्माण हो, हमने जो सहयोग किया उसका जिक्र भी नहीं किया। दो किया, स्पष्ट कर दो। ये एक बड़े पूंजीपति उस समय जेपी एसोसिएट्स को दिया गया था। हमारी आपत्ति यमुना एक्सप्रेसवे बने, इसका हम स्वागत करते हैं, समर्थन करते थे, परंतु जिस तरह कौड़ियों के दाम किसानों की जमीन खरीदी जा रही थी और जिस तरह से दो बना है हमारा यमुना एक्सप्रेसवे, उसके दोनों तरफ बेइंतहा जमीन, आवश्यकता से कई गुना ज्यादा जमीन बलपूर्वक हथियाई जा रही थी और ये किया जा रहा था कि जब किसान आवाज उठा रहे थे तो उन पर लाठी गोली चल रही थी। हमारा विरोध बलपूर्वक लाठी गोली चलाने पर और किसानों की जमीन औने पौने दाम पर अधिकृत करने पर था, और वो आज भी है, कल भी रहेगा। अगर कोई किसानों को वाजिब मूल्य नहीं देगा तो कांग्रेस किसानों के साथ खड़ी होगी। राहुल गांधी ने ये संघर्ष किया था।
मायावती ने यह भी कहा है कि विकास कार्य मायावती की सरकार में हुआ है। यमुना एक्सप्रेसवे एक्सप्रेसवे का भी जिक्र मायावती कर रही हैं कि केंद्र में चूंकि कांग्रेस की सरकार थी, इसी वजह से काम पूरा नहीं हो पाया।
देखिए, मैं फिर कह दूं आपसे साफ, हमारा विरोध जमीन के अधिग्रहण को लेकर था, यमुना एक्सप्रेसवे का। जहां तक गंगा एक्सप्रेसवे का सवाल है, ना जमीन अधिग्रहित उस समय हुई थी, मैं तो विधानसभा में था, ना ही जमीन अधिग्रहित करने की कोई प्रक्रिया शुरू हुई थी। वो एक कोरी घोषणा थी। हां, अगर उसमें भी जमीन अधिकृत करने में किसानों की जमीन बलपूर्वक अधिकृत की जाती तो हम उसका विरोध करते, पर वो तो हुआ ही नहीं था कभी। जेवर एयरपोर्ट, इसमें भी हम स्वागत करते थे, ये एयरपोर्ट बने और कोई एक एयरपोर्ट बने। हमने तो आगरा भी कहा था, मथुरा भी कहा था, परंतु हम ये चाहते थे जो जमीन ली जाए, कांग्रेस हमेशा कहती रही है कि उसे कानून के अनुसार पूरा दाम मिले, स्वेच्छा से दे, तो उसका विरोध था, है और आगे भी रहेगा अगर किसान लूटा जाएगा तो।
इससे हटकर सर एक सवाल है कि UTTAR PRADESH में तीन सीटों पर उपचुनाव होना है, रामपुर, मैनपुरी और खतौली। मैनपुरी की बात करें तो डिंपल यादव प्रत्याशी हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से। कांग्रेस पार्टी ने उम्मीदवार इन तीनों सीटों पर नहीं उतारा है, उपचुनाव नहीं लड़ रही है कांग्रेस पार्टी। किसे समर्थन कांग्रेस पार्टी करेगी? बीजेपी, लगातार आप लोग बीजेपी पर हमला बोलते हैं, तो क्या समाजवादी पार्टी को समर्थन देंगे?
जो भाजपा को हरा रहा हो हम उसके रास्ते में बाधा नहीं बनना चाहते। लखीमपुर में भी हमने यही किया था। इन तीनों जगह भी हमारी इच्छा है भाजपा हारे। इस संदर्भ में प्रदेश कांग्रेस कमेटी सही समय पर, सही वक्त पर सही घोषणा करेगी। हमें उसकी प्रतीक्षा करनी चाहिए। हमारा एक ही ये इच्छा है कि भाजपा हारे और उसको जो हरा रहा हो उसमें वोटों का बंटवारा न हो, इसलिए कांग्रेस ने अपना उम्मीदवार नहीं दिया है।
एक और आखिरी सवाल है कि इन तीनों सीटों पर आप किस तरह से नतीजे को देखते हैं? क्या समाजवादी पार्टी जीतेगी या फिर भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से लगातार दावा कर रही है कि इन तीनों सीटों पर मैनपुरी में भी, रामपुर में भी और खतौली में भी बीजेपी जीतने जा रही है?
मैं समझता हूं बीजेपी के खिलाफ आंधी चल रही है, लहर चल रही है। बीजेपी इन सभी जगहों पे हारेगी और कांग्रेस पार्टी उसको समर्थन देगी जो बीजेपी को हराएगा।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि UTTAR PRADEsh के तीनों सीटों पर जहां उपचुनाव हो रहे हैं बीजेपी की हार होगी, चूंकि UTTAR PRADEsh में आंधी बीजेपी के खिलाफ चल रही है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ स्वाति पाठक, भारत समाचार, दिल्ली।